हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं एक वर्किंग प्रोफेशनल, हाउसवाइफ और बीकॉम ग्रेजुएट स्टूडेंट जब यूएस सीपीए को ज्वाइन करते हैं और अगर आपके स्टडी में गैप है, फाइव ईयर टेन ईयर का गैप हो चुका है और ऑल ऑफ सडन आपको फिर US GAAP, US audit, US taxation जैसे कॉम्प्लिकेटेड, मैं देखिए कॉम्प्लिकेटेड कह रहा हूं, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कहूंगा कि बहुत आसान है, कोई इलेवन ट्वेल्थ की accounting नहीं पढ़ने वाले हैं आप। आपको कंसोलिडेशन, डेरिवेटिव्स, फॉरेन एक्सचेंज, ये सारी चीजें पढ़नी है। तो एक ऐसा स्टूडेंट जिसका चार्टर्ड अकाउंटेंसी बैकग्राउंड रहा ही नहीं है कभी, वो अचानक जब यूएस सीपीए को करने जाता है, क्योंकि उसने मार्केटिंग के बहुत सारे वीडियोस देख लिए होंगे कि वन ईयर में सीपीए बन जाइए, अमेरिका में जॉब लग जाएगी, केवल फोर एग्जाम है जिसको एक एक करके दे सकते, तो वो प्रभावित होकर, इन्फ्लुएंस होकर जब सीपीए ज्वाइन कर लेता है और जब बाद में उसको रियलिटी पता चलती है तो फिर वो अपने सॉफ्टवेयर बेकर को सेल कर रहा है, वाइली को सेल कर रहा है। और फिर हमारे पास ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, सच बोल रहा हूं, हर महीने बीस पच्चीस स्टूडेंट तो ऐसे ही ज्वाइन करते हैं हमारे पास, जिन्होंने बेकर ले लिया, वाइली ले लिया, सॉफ्टवेयर ले लिया, बाद में जो फैकल्टी को सोचकर उन्होंने ज्वाइन किया था कि ये पढ़ाते होंगे, तो पता चला तो पढ़ाने वाली जो फैकल्टी वो तो कोई और है, और फाइव आर आर की, फाइव टू टेन आवर की क्लासेस, मतलब वीकेंड में सैटरडे संडे दस घंटे की लगातार क्लासेस जब एक स्टूडेंट ज्वाइन करता है तो उसको पता चलता है, पता ही नहीं चलता है, एक बहुत ह्यूज सेटबैक कहूं या वो सरप्राइज हो जाता है कि अरे यार ये तो थोड़ा सा टेक्निकल है। तो पहले आपको रियलिस्टिक होकर समझना पड़ेगा कि टीचर किससे पढ़ने वाले हैं आप। अब आपने उस टीचर के कोई वीडियोस ही नहीं देखे, आपने तो वेबसाइट पे जाके देखा, वहां पे लिखा ten year industry experience. Industry experience और टीचिंग एक्सपीरियंस फर्क होता है, क्योंकि आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर वो फैकल्टी डेडिकेटेड है टीचिंग के लिए तो फिर वो जॉब नहीं कर रहे होते बिग फोर में या किसी मल्टीनेशनल कंपनी में, वो करियर अपना टीचिंग में ही बना रहे होते। लेकिन आपने तो वेबसाइट पे वेबसाइट देखी और दस पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, ना लेक्चर देखे और सीधे सॉफ्टवेयर खरीद लिया, और बाद में जब आपको पता चला कि आपका तो बेसिक ही क्लियर नहीं है, अब आपको सीधे डेफर टैक्स समझाया जा रहा है, जहां आपको टैक्स बेस समझाया जा रहा है, डीटीएल समझाया जा रहा है, लीज accounting समझाई जा रही है, कंसोलिडेशन समझाई जा रही है, जहां आपका फंडामेंटल अगर क्लियर नहीं होगा, आपको यूएस सीपीए को पास करने में बहुत दिक्कतें आने वाली है। ये रियलिस्टिक है। हर महीने पंद्रह बीस पच्चीस स्टूडेंट हमारे पास अदर इंस्टीट्यूट से सिर्फ इसीलिए ज्वाइन करते हैं, एक तो हमारी क्लासेस ओन लैंग्वेज में है, बेसिक क्लासेस हम आपको प्रोवाइड करेंगे, और इसके पहले आप हमारे कम से कम बीस पच्चीस वीडियोस देख लीजिए, तब जाके आपको यूएससीपीए अगर ज्वाइन करना है तो कीजिए, because we do not want कि आपका एक बार already hard and earn money किसी सॉफ्टवेयर को और एलएमएस को खरीदने पर वेस्ट हो चुका है। सीपीए बहुत आसान भी नहीं है, ये आपको समझना ही पड़ेगा। और एक वर्किंग प्रोफेशनल जिसको कि स्टडी में गैप हो चुका है उसके लिए तो एक अलग से स्ट्रेटजी बनेगी, एक सही स्टडी प्लान रिक्वायरमेंट होगा। संडे सैटरडे पांच पांच घंटे की क्लासेस अगर आप पढ़ रहे हैं तो एक बात ध्यान रखिए, एक मूवी को भी आप दो घंटे से ज्यादा नहीं देख सकते, तो क्या वो फैकल्टी जो आपको पांच घंटे सैटरडे संडे पढ़ा रहा है, तो पढ़ाई कब करेंगे आप? वर्किंग प्रोफेशनल हैं, nine to ten to six आपकी जॉब है, जॉब में पूरा थकने के बाद क्या आप में उतनी एनर्जी बचती है कि आप एडवांस लेवल के कॉन्सेप्ट को पढ़ें? इसीलिए हम लोग आपकी डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लासेस प्रोवाइड करते हैं, वीकेंड पे आपको टाइम प्रोवाइड करते हैं, एलएमएस में हम आपको रिकॉर्डेड लेक्चर भी प्रोवाइड करेंगे, आपका एक टाइम शेड्यूल बनाया जाता है, वन टू वन मीटिंग में आपके साथ में करता हूं और पूरी जर्नी में हम आपके साथ में रहते हैं। इसीलिए बीकॉम स्टूडेंट्स हमारे इंस्टीट्यूट से बहुत ज्यादा पास हो रहे हैं। आप मेरे चैनल पे जाके इंटरव्यूज देख सकते हैं, उनका पूरा डिटेल डिस्कशन है कि किस तरीके से सीपीए की एग्जाम को अप्रोच करनी चाहिए। तो पहला काम, आपको तब तक ज्वाइन नहीं करना है जब तक आपको लेक्चर समझ में नहीं आ रहे। बिना लेक्चर समझे आप सीपीए को मत ज्वाइन कीजिए। आप हमारे भी बहुत सारे लेक्चर देखिए, regulation के लेक्चर देखिए, audit के देखिए, फाइनेंशियल accounting एंड रिपोर्टिंग के देखिए, और इफ यू फील कंफर्टेबल और अगर आप हार्डवर्क करने के लिए रेडी हैं, डेफिनेटली आप सीपीए को ज्वाइन। इस प्रकार का वीडियो सिर्फ इसीलिए बना रहा हूं बिकॉज बहुत सारा स्टूडेंट जो हमारे पास आते हैं उनका एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। तो एक चीज तो आपको ये ध्यान रखनी है। दूसरी बात, आपको चारों सब्जेक्ट की क्लासेस एक साथ करने की जरूरत नहीं। Start with two subject, FAR और audit सब्जेक्ट को साइमल्टेनियसली लेके चलिए। और एक मार्केट में मिथ है कि BC is very easy, BC change हो रहा है, बहुत ज्यादा चेंज हो रहा है, ऐसा बहुत ज्यादा कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है। अगर आप में सीपीए बनने की कैपेबिलिटी है तो 2023 में भी आप बनेंगे, 2024 में भी बनेंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बीसी इतना आसान है कि आप पढ़कर पास हो जाएंगे बहुत आसानी, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। तो मार्केटिंग के लिए नहीं बोल रहे हैं कि बीसी को ज्वाइन कर लीजिए बाद में क्या होगा, ऐसा नहीं है। तीन सब्जेक्ट वही हैं, फिर आपको चूज करना होगा कि आप फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं, टैक्सेशन में बनाना चाहते हैं या टेक्नोलॉजी में बनाना चाहते हैं। तो ये सारे मैटर इंपॉर्टेंट है। तो फंडामेंटल को स्ट्रॉन्ग कीजिए, बेसिक्स को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कीजिए, गुड इंटरप्रिटेशन रिक्वायर्ड है और एक सही स्टडी प्लान कि कब हमें एग्जाम देनी है, ये सारी बातों को आपने क्या करना है, ध्यान में रखते हुए uscpa को ज्वाइन करना। अदरवाइज आपका hard and earn money waste हो जाएगा। और वो जो सॉफ्टवेयर आप लेके बैठे हैं, आप सॉफ्टवेयर सेल करते हुए मिलेंगे Facebook पे, आपको यकीन नहीं आ रहा है, जाके Facebook पे जाके ग्रुप बने हुए हैं जहां पे बैकर बिक रहा है, वाइली बिक रहा है, लोग अपने सॉफ्टवेयर को ले लेते हैं और फिर पछताते हैं कि सवा लाख रुपए खर्चा हो गया सर, आपका कट चुका है। ये रियलिटी है और इस प्रकार की रियलिटी कोई भी आपको नहीं बताएगा। मैं आपको सिंप्लीफाई कह रहा हूं, आप लेक्चर देखो, लेक्चर आपको समझ में आ जाए कि हाँ हमको सारे लेक्चर समझ में आ रहे हैं, टीचर का सपोर्ट मिलने वाला, और वही टीचर जिसके लेक्चर देख रहा हूं वही पढ़ाने वाला। ऐसा तो नहीं है कि कोई industry specific industry specific teacher, job करने वाले टीचर कभी भी हार्ड वर्क से नहीं पढ़ाएंगे, बिकॉज उनका करियर टीचिंग में नहीं है। वो तो पार्ट टाइम सैटरडे संडे किसी इंस्टीट्यूट से एसोसिएटेड हो गए, उन्होंने आपको पढ़ा देना है। और सीपीए अमेरिका का चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स है, ये बाकी रियलिटी है। इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आप डिसीजन गलत लेते हैं तो हो सकता है कि आपको इसके कॉन्सिक्वेंस बियर करने पड़े। हो सकता है बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो कि आपको केवल स्टडी मटेरियल मिल जाए। आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं तो आपको केवल स्टडी मटेरियल मिल जाए, क्वेश्चन बैंक मिल जाए, आप सीपीए बन जाएंगे लेस देन वन ईयर में। आपको किसी इंस्टीट्यूट की जरूरत नहीं है, जो फैक्ट है। जरूरत आपको पड़ेगी स्टडी मटेरियल के लिए, लाइसेंसिंग के लिए, जरूरत पड़ेगी आपको इवैल्यूएशन के लिए। तो ये सारी चीजों को आपने ध्यान में रखते हुए डिसीजन लेना। लेकिन बीकॉम ग्रेजुएट स्टूडेंट अगर आप हैं, वर्किंग प्रोफेशनल हैं, हाउस वाइफ है और स्टडी में गैप है, बहुत सारे मैटर्स होते हैं सीपीए को पास करने के लिए। एक स्टडी प्लान, टीचर का सपोर्ट और quality of lecture should be the priority. So thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है so please share and like and subscribe also. Thank you for watching this video.